नमस्कार दोस्तों, आज हम एसे व्यक्तिव मत्व के बारे में जानकारी लेंगे, जिससे आपका और समाज का जीवन पूरी तरव बदल सकता है, तो चलिए शुरुआत करते आज के वीडियो को हम एक एसे व्यक्तिव मतों के बारे में जानकारी लेने वाल है, उनका नाम है चत्रवती शिवाजी महाराज, इनके बारे में हम सभी ने बहुत कुछ सुना होगा, पर आपको पता है कि इन्होंने इतने कम समय में इतना बड़ा सोराज्य के से निर्मान किया क्या आपको पता है कि चत्रवती शिवाजी महाराज, इनका वो कौन सा एसा गुन है, जिससे उन्होंने इतना बड़ा सोराज्य निर्मान किया हम देखेंगे छत्रपति शिवाजी महाराज इनका ओगुन जिसने उन्होंने इतने कम समय में इतना बड़ा सोराज निर्मान किया आज साड़े तिन सो सालों के बाद भी बड़े बड़ी इनवर्शिटी में उनके जीवन के बारे में पढ़ाई की जाती है महाराज का ओगुने उनका मैनेजमेंट उनके मैनेजमेंट के वज़े से ही उन्होंने इतने कम समय में इतना बड़ा सोराज निर्मान किया अब आप लोग सोचेंगे कि मैनेजमेंट क्या होता है तो चत्रपति महाराज के शब्दों में मैनेजमेंट का रूल है मतलब लोगों से प्रॉपर काम कर लेना और उनको उस काम का पे करना यह जो प्रॉपर स्किल है उसे मैनेजमेंट करते हैं किसी से जबरदस्ती से काम करवाना यह मैनेजमेंट नहीं है यही महाराज का कहना है वर्ड के कुछ टॉप मैनेजमेंट गुरू की हम वैख्या देखेंगे पहली वैख्या लोगों से काम करवाने की कला यानी मैनेजमेंट दूसरी वैख्या मैनेजमेंट की सभी सामगरी को हसिल करना उन सभी सामगरी को काम के लिए लगाना और उन पर नियंत्रन रखकर अपना उचित लक्ष प्राप्त करना अब हम देखेंगे चत्रवदी शिवाजी महाराज ने इन सभी रूल को अपने जीवन में कैसे उतारा और उससे अपना उचित देय कैसे प्राप्त किया पहला रूल Management is the art of getting thing done through people मतलब है चत्रवदी शिवाजी महाराज ने सभी साधारन लोगों से अपने बड़े-बड़े कार्य करवा के लिए और अपने उचित देय को प्राप्त किया उधारन के लिए ताना जी मालूसरे, इसा जी कंक, सुर्या जी काकडे Management is a distinct process consisting of planning, organizing activities and controlling performance to determine and accomplish stated objective with use of human beings and other resources. सुराज जस्तापंग करने के लिए जीन घटकों की जरुरती उसे अलग-अलग तरीके से हासिल करके उसको काम पर लगाया और उस पे नियंत्रन दिया और उससे अपना उचित देय अप्राप्त किया. सभी टॉप Management गुरू की वेख्या महाराज ने 200 साल पहले अपने सुराज के सपने को साकार करने के लिए उपयोग में लाई. तब इन सभी वर्ल्ड के टॉप Management गुरू का जन भी नहीं हुआ था. मुझे लगता है कि चत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन को देखकर ही इन सभी ने अपनी Management की वेख्या बनाई होगी. महाराज 16 शतक के है तो यह 19 शतक की वेख्या है. उसी कारण लगता है कि इन सभी टॉप Management गुरूओं ने महाराज के जीवन को पढ़कर अपने बुद्धी का अपयोग करके वेख्या बनाई होगी. Management यह सिर्फ एक उद्ध्योग समूओं के लिए नई है. यह सभी उन सादारन लोगों के जीवन को सपल बनाने की निती है. फिर आप Common Man and National Warfare Management for All यह चत्रबदी शिवाजी महाराज का सबसे बड़ा धहिय है. इसे हम समझ सकते हैं. हमने देखा चत्रबदी शिवाजी महाराज ने सुराज स्थापं करने के लिए Management का केसा उपयोग किया. अगर वीडियो अच्छा लएए तो Like, Share करें ताकि यह वीडियो किसी का जीवन बदल सकता है. अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें.